पानी पूरा विश्व पानी की समस्या से जूज रहा है पर हर कोई इसका मोल नहीं समझता इसकी सही कीमर तो वहीं समझते हैं जो बूंद बूंद के लिए दरसते हैं जैसे की महाराश्ट में बुलढ़ाना के लोग वहाँ पानी बहता तो है पर सबकी आंखों से पानी की समस्या किसी एक की नहीं सूखे की चपेट में आएं उनमें से बहुत उने आत्महत्या की है अगर हम निकाल सके तो उसकी निकाल बढ़ जाएंगे और जितनी भी वारिश होती है वह पानी इस्टोर हो जाएगा कस्तकारों के आत्मात्या कैसे कम करें यह सोचते सोचते मेरे दिमाग में मेरे पूरवानुभों से शंतिलल जी और बीजेस का एकदम से खयाल आया 2013 में बीजेस ने दुशकाल प्रभावित बीड जिले से शुरुवात की जिसमें 117 तालाबों में डी सिल्टिंग कर उनका पुनर जीवन किया इस सफलता के बाद बीजेस ने पानी फाउंडेशन के साथ मिलकर आगे कदम बढ़ा है महराष्ट्र में 2013 से पानी का संकट बढ़ते जा रहा है हमको पिने का पानी रेलवे से लेके जाना पड़ रहा है एक जगह से दूसरी जगह पर हमने 2013-14 पंद्रा में कई गाउं में काम किया जब 2015 में फड़नविश जी मुख्यमंत्री थे उनके साथ जब बातचीत हमने की हमने 24 डिस्टिक्स के 75 तसिल में ये काम करने का निरनाई लिया जब बुल्डाना के ततकालिन कलेक्टर पुलकुनवार जी का मुझे फोन आया उसके बाद में हमने अधरने मुख्यमंत्री जी फड़नविश जी से बात की कि क्या हम बुल्डाना डिस्टिको वाटर से पीशेंट बना सकते हैं क्या जब महराश्टर के मुख्यमंत्री जी ने consent दिया, acceptance दिया तो हमने बुल्डाना जाके कलेक्टर और अफिशल से बात की, लोग प्रतिने से बात की, जन्ता से बात की और हम सब लोगों ने ये डिशाइड किया कि आब हम एक नया जलयग्य शुरू करेंगे. शान्तिलाल जी इस विनम्र प्रयास में यथा संभव सहायता पानी की आशा में कई संबंधित लोगों से मिले. गाओं गाओं जाकर सभी को प्रशीश्चित किया, सभी को विश्वास दिलाया कि ये काम सच-पुछ होने वाले हैं. उनके प्रस्ताव पर सबसे पहले कदम बढ़ाया टाटा ट्रस्ट में, जिनकी मदद से शान्तिलाल जी 134 JCB मशीन्ज बुल्धाना में लाया. वहां से आरंभ हुआ एक नए अर्ध्याय का, बुल्धाना के उन्नति का. सरकार ने तुरंत इंधन का प्रबंद किया. और B.J.S. ने किसानों को हरी भरी उपजाओ जमीन का सपना देखने के लिए प्रेरित किया. उपाय सरल था जलाशियों से सिल्ट खोदना और उस सिल्ट को बंजर खेतों में ले जाना, उन्हें उपजाओ बनाने के लिए. गाम के हर किसान ने अपने कदम बढ़ाएं. एक उजवल जीवन की ओर और सुजलाम सुफलाम की. भला तो होना ही था. वर्षा का आगमन हुआ और चारों और बस खुशी की लहर चावे. सबकी महनत रन लाए. ये द्रिश बुल्धाना के घर घर में देखने को मिलेगा. जो कठिन समय था, वो अब बीच चुका है. कभी ना लौटने के लिए. क्यूंकि बीजे एस और प्रशासन ने यहां हरित क्रांती की बीच जो बोया है. अब तो सब मंगल ही होगा. ये द्रिश बुल्धाना के लिए. क्यूंकि बीच जो बुल्धाना के लिए. ये द्रिश बुल्धाना के लिए. क्यूंकि बीच जो बुल्धाना के लिए. आता गर अतन वडित गालकार डेमुलों फाइदा जाला. पानी आल्याने गायला कुटों जायता कम नहीं. तावाला पानी है, जनावराना पानी है, आनि आता सग लसु जलान सुखला. मुझे विश्वास है कि भारती जैन संगर्टन के साथ मिलाकर हम जरूर समाज में परिवर्तन ला सकेंगे. भाराश्ती के गुल्ड़ाना जिले को EJS और इस्थानी प्रिशाशन ने मिलकर वाटर सफीश्य चिला बनाया है. जल आकमे निवर्ता को लेकर किया गया या प्रेवुप अपने आप में एक मिसाल है. या मॉड़ल गुल्ड़ाना जिले में जिस तरे कालगर और सफल हुआ है वे देश के बाकी हिस्सों के लिए भी प्रेवप और अलुकरणी ले है. जा प्रकाल चा काम EJS में सुनू केला है. आपलिया सगयाच्या सवकार्याने आडि मंचा आवर बसनेले सरव पक्षाचे नेते याचा मने सवकार्या करता है. या सगयाच्या सवकार्यात निश्चित पड़े आपन दुषकाल भुत्ता आडि जलपरी पूर्ला करू. मुझे इस बात की प्रसंदता है कि BJS महराज्ट के अपने सफल प्रयोग को केंद्र राज्य सरकानों के सहयोग से अब 13 प्रदेशों में लेकर जाने वाली है इस तरह से देश के सौ जिनों को जल आत्म निर्भर जिले बनाने में मदद मिलेगी जब महराश्टर के बुल्डाना डिस्टिक में खोशयाली आई सुजलाम सुखलाम बना तो इसकी चर्चा हुई महराश्टर के ततकालीन मुख्यमत्री भड़नवीज जी और शरत पावर जी ने हमें इसको महराश्टर के चार ऑल डिस्टिक में ले जाने के लिए सहयोग किया नित्ययायोग ने करनाटका के दो डिस्टिक में इसको स्केल किया इसके बाद यह पता चला कि यह मॉड़ेल सब तरफ रेप्लिकेट हो सकता है इसकी प्रोसेश स्त तो इसके आधार पर चेंदर शाषन, जलशक्ति मिनिस्ट्री, पंचायत राज मिनिस्ट्री हम सब लोगों ने साथ में मिलके, क्या ये मॉडेल हंड्रेड डिस्टिक्ट में हम परशाषन को सयोक कर सकते हैं क्या, इस विशे में सोचा गया, मुझे विश्वास है, हंड्रेड यह एक से नहीं होता है, यह हम सब से होगा, हम जैन समाज के सभी 100 डिस्टिक के लोग एक आकर मिशन मोड पर काम करेंगे, 100 डिस्टिक को वाटर सफिशन करके तीन साल में बताएंगे, और अब आधर ने प्रदान मंत्री जी का सपना पूरा करने के लिए हम रात दिन की मेहनत करके वो काम करने का प्रयास करेंगे, इसका मुझे विश्वास है. करेंगे, इसका मुझे बताएंगे, इसका मुझे विश्वास है. करेंगे, इसका मुझे विश्वास है.